मुख्यमंत्री योगी आजिदनाथ ने कारगिल विज़े दिवस के आउसर पर लखनों में आउजित कारकरम में कारगिल में सहीद होने वाले जवानों के त्याग वा बलिदान को याद रखते हुए उन्होंने काहा हमारी सरकार कारगिल में सहीद हूए जवानों के परिजनों के साथ हमेज़ा खड़ी है कारक्रम में योगी सरकार के मंद्री वा सहीदों के परिजन भी मौझूद रहे और इस उसर पर हम सब सौभा के साली हैं कि देश की आजादी के इस अम्रिक महत्सों आईजन के साथ हमें जोड़ने का उसर काथ को होगा आजर्णी प्रभान मंत्री जी ने कादिक्तरम पुरी देश के लूप्लत कराया है कि हम यह महत्सों तो मनाएंगे लेकिन यहां बहुत सों हमारे लिए क्योल महत्सों पक्स दिमित न रहे बलकि एक संकल्क दिवस्ती बन जाए देश की आजादी के 75 वर्स आगामे 25 वर्सों क यह प्रहत कार्योजना को लेकर कि हमें कार्य करना होगा यह प्रहत कार्योजना कि हमें भारत को अपने देश को कहां लेकी जाना है कैसा भारत हम चाहते हैं आने वाली पेड़ी को कैसा भारत चाहिए और उस भारत के निर्मान के है पुरे भारत वास्यों को 135 करोड की आबा करेंगे तो इसके पैणाम भी हम सब के सामने आएंगे और इस दिश से ग्यारा से सत्रा अगस्त के बीज एक विसेस अभिहान चला है यहां पर इसकूली कारिक्त्रमों को इस्कूली अस्तर पर अलग लग संस्ताओं के अस्तर पर संगठनों के अस्तर पर ब्यत्यों के अस्तर पर आयुचित होना है जिसकी कार्योचना पहले ही सभी जला प्रसासन को प्लब्द कराया जा चुका है 13 से 15 अगस्त के बीच देश को हर घर के रंगा के साथ जुड़ना है भारत के आनमान और सान का प्रतीग भारत के गौरा और गर्मा का प्रतीग भारत के सौर्य भारत के सांधी और भारत की तगति का प्रतीग भारत के तिरंगे को हर घर पर लहरानी के ग्यापक कार्योचना भी बनाई गई है और मज़े लगता है कि भारत वासितों चाहिए कि अपने घर पर तिरंगा लगा करके भारत के राष्टिये प्रकीकों के प्रकीम सम्मान का वहाँ देख्ट करें भारत के इन प्रकीकों के प्रकीम सम्मान का वहाँ भारत के महापुरसों के प्रकीम सम्मान का वहाँ हम सब के मन में पैदा करें जो हमें उन संकीरताओं से ओपर उठने की पेड़ा प्रदान कर सके जो हमें जाती, मौत, मज़ग, छेतर, भासा या किसी भी उन संकीरताओं के गारे में पैद करके भारत को कमजोर कर रहा है उन संकीरताओं से ओपर उठतर के हम सब को मिल करके एक भारत, स्रेश्ट भारत बनाने की पधान मंतरी लोदी जीकिन तरकलपनाओं को साकार करने के लिए पूरी भारत वास्यों को जोड़ना होगा और इस उसर पर वचाहूंगा कि 13 से 15 अगस्त के बीच हर घर कर भारत के आन मान और सान का पुदी के ग्रंगा नहराने की कारवाई को सभी स्कून, कॉलेजे, संगठान, सोष्पाएं और हर भारत वास्यों के साथ जुड़ेगा तो रास्तियता की एक नहीं लहर हर भारत वासी के अंदर पैदा करेगा और उन अवर बैदानों के सपने को साकार करने का इस से च्छावसर में होगा जिन्होंने देश की रक्सा के लिए और भारत की अखंदका के लिए अपना स्वोच पैदान भारत की सिमाओं की रक्सा करते भी दिया है